हेलो दोस्तों, I will study में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा ताकि हर एक टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ सके और क्लियर रहे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, दोस्तों अगर आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और दोस्तों इस रेड वाले बटन पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल के बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना मत भूलिए।
हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे फिजिक्स एनसीईआरटी Class 12 की हाइगेन्स के सिद्धांत के आधार पर अपवर्तन की व्याख्या के बारे में। तो दोस्तों वीडियो अंत तक देखिएगा ताकि आपको भी समझ में आ सके। दोस्तों ये बोर्ड एग्जाम के दृष्टि से भी अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने डाला था हाइगेन्स के सिद्धांत के आधार पर परावर्तन की व्याख्या। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उसे भी जाके देख लीजिए ताकि आपको दोनों अच्छे से समझ में आ सके। ओके फ्रेंड, तो आइए चलते हैं हाइगेन्स के सिद्धांत के अपवर्तन की ओर। ठीक है दोस्तों, ये उसका चित्र है, ये हम लोग का एक अपवर्तक तरंगदैर्घ्य है, यह हम लोगों का अपवर्तक पृष्ठ है। ठीक है दोस्तों, ये क्या है हम लोगों का, ये अपवर्तक पृष्ठ, अपवर्तक पृष्ठ है। ठीक है, पृष्ठ, ठीक है, ये हम लोग का अपवर्तक पृष्ठ है। आइए जो पी क्यू जो इधर नीचे की ओर आ रही है ना, वो हम लोग का क्या है, तरंगार्घ है। ठीक है, जो तिरछा आपतित हो रही है। ओके, और ये हम लोग का पहला माध्यम है, ये सघन माध्यम है और ये विरल माध्यम है। तो यहाँ पे दूसरा माध्यम है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे सघन और विरल का उपयोग नहीं किया गया है क्योंकि अगर इसका भी उपयोग किया जाएगा तो थ्योरी कुछ ज़्यादा लंबी हो जाएगी। ठीक है, तो इस कारण उसका उपयोग नहीं किया गया है। ओके फ्रेंड्स, तो आइए नीचे देख लेते हैं इसका रचना किस प्रकार का है। ठीक है फ्रेंड्स, माना कि जेड जेड डैश एक अपवर्तक पृष्ठ है जो दो माध्यमों का सीमा पृष्ठ है। यहाँ पे देख सकते हैं जेड और जेड डैश जो है हम लोग का क्या है, अपवर्तक पृष्ठ है। ओके फ्रेंड, और ये दो माध्यमों का क्या है, सीमा पृष्ठ है, यानी उसका सीमा पृष्ठ है। ओके फ्रेंड्स, सीमा पृष्ठ है। अब यहाँ पे लिखा है जिसमें तरंगार्घ की चाल क्रमशः वी वन व we to है। तो दोस्तों तरंगार्घ की चाल पहले माध्यम में क्या है, वी वन है, और दूसरे माध्यम में क्या है, वी टू है। माना कि पहले माध्यम में वी वन चाल से एक समतल तरंगार्घ पी क्यू तिरछा आपतित होता है। ये जो पी क्यू है, यहाँ पे दो तरंगार्घ, ये वाला और ये वाला, ये तिरछे हैं, तो तिरछा आपतित हो रहा है। तो किस वेग से आपतित हो रहा है, तो वी वन वेग से। ओके फ्रेंड, वी वन वेग से तिरछा आपतित होता है। तथा टी बराबर जीरो समय पर यह अपवर्तक पृष्ठ, अपवर्तक पृष्ठ जेड जेड डैश को बिंदु ए पर स्पर्श करता है। ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ए पर सबसे पहले स्पर्श कर रहा है टी बराबर जीरो सेकंड पे। ठीक है, अब क्या कह रहा है हम लोग का, ये देखिए स्पर्श करता है तथा तरंगार्घ के बिंदु बी को सीमा पृष्ठ के बिंदु ए डैश तक पहुंचने में टी समय लगता है, तब बी ए डैश बराबर equal to V one T. ये टी बराबर जीरो समय पर पहुंच रहा है और यहाँ पे ये टी समय में पहुंच रहा है। जब यहाँ पे ए टी बराबर जीरो समय पे पहुंचा है तब तक ये वाला तरंगार्घ जो है ना वो बिंदु बी तक पहुंच पाया है।
और जब ये नीचे की ओर जाएगा ना तब ये यहाँ तक आएगा, तो उसका जिक्र भी होगा, बट यहाँ पे जब तक ये यहाँ पे पहुंचा है तब तक ये बिंदु बी पर पहुंचा है, और बिंदु बी को यहाँ तक पहुंचने में ना टी समय लगता है, ठीक है फ्रेंड्स। इसको टी बराबर जीरो सेकंड में, तो इसलिए यहाँ पे लिखा गया है B A is equal to V one T. Okay, जैसे जैसे तरंगाग्र पी क्यू आगे बढ़ता है वह सीमा पृष्ठ के बिंदु ए व ए डैश से टकराता है, अर्थात जैसे जैसे पी क्यू आगे बढ़ेगा वह सीमा के बिंदु ए और ए डैश से टकराएगा, ठीक है फ्रेंड, यहाँ पे देख सकते हैं टकराता है। अतः हाइगेंस के अनुसार, यानी हाइगेंस ने यह बताया है कि इन बिंदुओं से द्वितीयक तरंगिकाएं निकलने लगेगी। जैसे टकराएगा तो दोस्तों जब टकरा के दूसरे माध्यम में जाएगा ना तो उस माध्यम में सब द्वितीयक गोलीय तरंगिकाएं निकलेंगी, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट पेज पे, ठीक है फ्रेंड, जो दूसरे माध्यम में वी टू चाल से चलने लगती है। जैसा कि मैंने बताया था पहले माध्यम में वी वन चाल से चल रहा है, दूसरे माध्यम में वी टू चाल से चल रहा है, तो वही बात है, जो दूसरे माध्यम में वी टू चाल से चलने लगती है। सबसे पहले बिंदु ए से द्वितीयक तरंगिकाएं निकलती हैं, जैसा कि मैंने बताया है कि जब वो बिंदु बी पर ही पहुंच रहा है, जबकि ये ए पर पहुंच जा रहा है टी बराबर जीरो सेकंड में, और जैसे कि यह नीचे जाएगा अब वो ए डैश तक जाएगा, तो वही चीज है, ठीक है। तो बिंदु ए से सबसे पहले द्वितीयक गोलीय तरंगिकाएं निकलती हैं, जो टी समय में दूसरे माध्यम में ए और A dash is equal to V two T, यानी कि इतनी दूरी, यानी कितनी चाल से चलती है इतनी दूरी तय कर लेती है, जैसा कि ए और बी डैश दूरी तय कर लेती है, जैसा कि चित्र में दिया है, जैसा कि आप चित्र में देख ले रहे हैं, देख सकते हैं, ये टी बराबर जीरो समय में यहाँ तक पहुंचा है और टी बराबर जीरो समय में ये यहाँ तक पहुंचा है, और टी सेकंड में ये यहाँ तक पहुंचा और ये यहाँ तक पहुंचा है, तो ये ए डैश तक पहुंचा है, ये बी डैश तक पहुंचा है, ठीक है दोस्तों। तो यहीं तक ये उसमें लिखा गया है, जैसा कि आप, आप देख सकते हैं दूसरे माध्यम में ए और ए डैश दूरी तय करती है। ठीक इसी समय टी में तरंगाग्र बिंदु बी से पहले माध्यम में ए बी ए डैश दूरी तय कर लेती है, जैसा कि बताया है, जहां से अब द्वितीयक तरंगिका निकलना शुरू करती है। अब दोस्तों वो ए डैश पे पहुंचेगी और उसके नीचे जाएगी तो द्वितीयक तरंगिका उसमें से भी निकलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस प्रकार लिखा गया है कि A B dash is equal to V two T, और यहाँ पे लिखा गया A B A dash is equal to V one T, ठीक है फ्रेंड्स। अब यहाँ पे देख सकते हैं बिंदु ए को केंद्र मानकर ए बी त्रिज्या का एक चाप खींचते हैं तथा एक से एक चाप पर स्पर्श रेखा ए डैश बी डैश खींच देते हैं। आपको मैं समझा देता हूँ चित्र के अनुसार, देख लीजिए। अब जैसा कि दोस्तों जब यहाँ से ये बिंदु बी तक आता है तो हम लोग क्या करते हैं, ए को केंद्र मानकर बी पर चाप लगाते हैं, यहाँ पे इसको चाप लगाते हैं, ठीक है, यहाँ पे। और जब यहाँ पे चाप लग जाता है तो हम क्या करते हैं, ए डैश से और बी डैश की मिला देते हैं, यानी कि स्पर्श रेखा खींच देते हैं। ओके फ्रेंड, खींच देते हैं, ठीक है दोस्तों, ए डैश बी डैश खींच देते हैं। जैसे जैसे आपकी तरंगाग्र, जैसा कि हमने बताया, ठीक है, जब वो आगे बढ़ता है, जैसे जैसे आपकी तरंगाग्र ए बी आगे बढ़ता है, वो क्या करता है, ए व ए डैश के बीच सभी बिंदुओं से एक के बाद एक टकराता है, ठीक है, एक के बाद एक क्या करता है, टकराता है ए व ए डैश के बिंदु के बीच। ओके फ्रेंड, तो वहाँ से क्या होता है टकराने के बाद वहाँ से द्वितीय तरंगिकाएं निकलना स्टार्ट कर देती हैं। ए और ए डैश के बीच जब बिंदु टकराता है तब वहाँ से द्वितीय तरंगिकाएं निकलना स्टार्ट कर देती हैं एक ही साथ। अब वो क्या करते हैं, ए और ए डैश और बी डैश को स्पर्श करेगा, ठीक है। अर्थात दूसरे शब्दों में हम लोग कहें ए और ए डैश और बी डैश सभी द्वितीय तरंगिकाएं को स्पर्श करेगा, अतः ए डैश बी डैश अपवर्तक तरंगाग्र होगा, जैसा कि आप यहाँ पे चित्र में देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। यहाँ पे ए डैश है जो और ये ए है, तभी अब यहाँ से ये ए निकल गया, ठीक है, और ए डैश भी यहाँ से निकल रहा है, ठीक है। तो ये हम लोग का क्या हो गया, अपवर्तक तरंगाग्र हो गया, ठीक है, जिसे हम आर एस भी कह सकते हैं दूसरे शब्दों में, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग क्या करते हैं, ठीक है, यहाँ पे सबसे बड़ी चीज है मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपको ये चीज ध्यान में रखना है कैसे ये हल हो रहा है। माना कि आपके तरंगाग्र जो आ रही है ए बी यानी पी क्यू तथा अपवर्तन तरंगाग्र जो निकल रही है ए डैश बी डैश अपवर्तक तल, ठीक है, अपवर्तक तल हम लोग का क्या है, जेड और जेड डैश के साथ क्रमशः कोण आई तथा कोण आर बनाते हैं, ठीक है। अब समकोण त्रिभुज ए बी ए डैश में साइन आई बराबर बी ए बटा ए डैश ए, ठीक है, यानी कि लंब बटा कर्ण, ठीक है। तो यहाँ पे उस चीज का हम लोगों ने मान रख दिया है बी ए का, ठीक है। यहाँ पे वी वन टी और ए डैश का मान हम लोगों ने नहीं रखा है, ठीक है, क्योंकि इसको कुछ माने ही नहीं थे, क्योंकि ये इसमें भी बराबर है इसमें भी बराबर, ठीक है। इसी प्रकार समकोण त्रिभुज A B dash A dash में साइन आर बराबर ए बी डैश बटा ए ए डैश, ठीक है, यहाँ पे V two A A dash. तो दोस्तों इसको समीकरण एक और इसको समीकरण दो मान लिया है, ठीक है। अब क्या होता है यहाँ पे देखिए, ओके फ्रेंड, समीकरण एक को समीकरण दो से भाग देने पर क्या होता है, हम लोग का ए डैश से ए डैश कट जाता है और टी से टी कट जाता है, ठीक है फ्रेंड। तो हम लोग का क्या आ जाता है, साइन आई बटा साइन आर बराबर वी वन बटा वी टू, और यही हम लोग का नियतांक है। और दोस्तों यही अपवर्तन का प्रथम नियम है, इसको स्नेल का नियम भी कहते हैं। तो दोस्तों बस इतना ही है, आपको ये पीडीएफ में लिंक मैं दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, या फिर इसको टेलीग्राम ग्रुप में मैं डालने वाला हूं, आप वहां से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको फिजिक्स केमिस्ट्री की नोट्स चाहिए तो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कीजिए, ठीक है।
थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो को शेयर कीजिए हर एक व्हाट्सएप ग्रुप में ताकि और भी स्टूडेंट को पता चल सके इस साल के महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।